नमस्कार दोस्तों, मैं rahul shastri स्वागत करता हूं आपका और अपने jyotish सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। दोस्तों आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने जा रहे हैं। ये सीरीज सभी लग्नों को कवर करेगी। आज मैं आपको मेष लग्न में kundli विश्लेषण कैसे करते हैं, मेष लग्न की संपूर्ण जानकारी, kundli विवेचन मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखो दोस्तों, अगर आप डायरेक्ट इस वीडियो पे आ गए हैं तो आप प्लीज मेरी पिछले के lesson Vedic astrology lesson one to lesson six ये जरूर देख लीजिए, ताकि आपको बेसिक्स अगर आपके क्लियर होंगे तो आप ये बहुत आसान तरीके से समझ सकते हैं, क्योंकि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखा रहा हूँ। पिछली वीडियो के अंदर मैंने एक से लेके बारह लगन कवर करी, बट उसमें मैंने ग्रह को लेके नहीं समझाया था। आज हम संपूर्ण kundli विवेचन करने जा रहे हैं मेष लगन की। कौन से कारक ग्रह होंगे, कौन से मारक ग्रह होंगे और कौन सा ग्रह मेष लगन के अंदर किस तरह का फल आपको देने जा रहा है, यही तमाम जानकारी किसके बीज मंत्र करेंगे, किसके रत्न पहनेंगे, कौन सा ग्रह खराब है, कौन सा आपको फायदा देगा, किस ग्रह की महादशा में किस तरह के रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। jyotish सीख रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, बट फिर भी मैं बोलूंगा ग्रहों के बारे में, हाउस के बारे में, ग्रहों की दृष्टि, यही सब जो बेसिक चीजें हैं अगर आप नहीं समझ पा रहे हैं तो या नहीं जानते तो मेरी शुरू की वीडियो जरूर देख लीजिएगा। Vedic astrology लेसन वन से लेसन सेवन और एट जो आपके बेसिक क्लियर कर देगी, और आपको अगर थोड़ी बहुत नॉलेज है तो बहुत ही सरल तरीके से आप समझ सकते हैं मेष लगन के बारे में। देखिए सबसे पहले आप समझिए मेष लगन, अगर लगन में एक है, पहले भाव में एक, तो समझ लीजिए मेष लगन की ये kundli हुई। अब मेष लगन के जो स्वामी होते हैं वो होते हैं मंगलदेव। मेष मेष लगन के जो स्वामी होते हैं, मेष राशि के जो स्वामी होते हैं वो मंगलदेव। मंगलदेव की मैंने पिछले सीरीज में भी बताया था, दो राशियां होती हैं, एक मेष एक वृश्चिक। अष्टम भाव का दोष नहीं लगेगा मंगल को, क्योंकि लग्नेश है मंगल। अब आप देखिए मंगल कहाँ बैठे हैं, तो देखिए मंगल दसम भाव में ऊंच के होके बैठे हैं, ऊंच के। तो लग्नेश का ऊंच का होना एक राजयोग राजयोग जैसा है। और यहाँ पे मंगल अगर केंद्र में अपने खुद की राशि और ऊंच की राशि में है तो रुचक पंच महापुरुष राजयोग आपको प्राप्त होगा। अब ये रुचक रोग क्या है, ये हम आने वाली जो सीरीज होंगी राजयोग उसमें आपको समझाएंगे। फिलहाल आप ये समझ लीजिए यहाँ पे मंगल ऊंच का होके केंद्र में बैठा है, ऐसे जातक को किस तरह की रिजल्ट मिलेंगे अपनी दशा अंतर्दशा में। तो पहले समझ लीजिए मंगल हुए kundli में कारक, यानी मंगल की दशा अंतर्दशा में बहुत आपको फायदा होने जा रहा है। और वो फायदा कैसा, एक तो लग्नेश है और एक कर्म भाव में आके बैठ गए तो जातक की पर्सनैलिटी बहुत अच्छी होगी। मंगल की दशा अंतर्दशा के अंदर व्यक्ति का स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहेगा।
व्यापार में तरक्की, जातक के पास भूमि होगी। मंगल की दशा अंतर्दशा में जातक को नौकरी, व्यवसाय, इनकम में तरक्की होगी, भूमि बनाने का योग बनेगा। अब दृष्टि पड़ रही है, मंगल की दृष्टि पड़ती है, पहली दृष्टि लगन पे, तो लगन यानी स्वास्थ्य बहुत अच्छा, दृष्टि पड़ रही है चौथे भाव में, हालाँकि वहाँ पे वो नीच के हो रहे हैं, फिर भी मकान वाहन बनाने में जातक को फायदा होगा क्योंकि ऊंच के होके दृष्टि डाल रहे हैं। संतान को लेके फायदा होगा, आकस्मिक लाभ होंगे। साथ ही साथ जातक को मंगल की दशा अंतर्दशा में, अगर जातक स्टूडेंट है तो पढ़ाई में भी जातक को बहुत फायदा होगा। तो मंगल इस कुंडली के अंदर पूर्ण रूप से कारक है। हालाँकि उनकी डिग्री देखनी होगी, डिग्री क्या होती है आप शुरू मेरी इनिशियल वीडियो में देख लेंगे। जितनी अच्छी डिग्री होगी, अगर मंगल किशोर अवस्था में है, पूर्ण किशोर अवस्था में है, तो ये बहुत अच्छा। आगे चलते हैं दोस्तों, अब देखिए आगे चलते हैं, दूसरे भाव में है दो नंबर। दो नंबर का मतलब हुआ शुक्रदेव। शुक्रदेव की भी दो राशियाँ होती हैं, एक वृषभ और एक तुला। अष्टम द्वादश थ्योरी के अकॉर्डिंग दूसरा और सातवां भाव मारक है, मारक भाव माने जाते हैं। अब इसमें शुक्र का प्लेसमेंट देखना बहुत जरूरी होगा। तो शुक्र देखिए है तो ऊंच के, पर द्वादश भाव यानी बारहवें भाव में बैठे हैं, जो कि हानि को दर्शाता है। तो शुक्र लग्नेश का मित्र भी नहीं, और इस कुंडली के अंदर मारक और त्रिक भाव छठा आठवां बारहवां, ये भाव अच्छे नहीं होते। बारहवां भाव हानि को दर्शाता है, व्यय को दर्शाता है। तो एक तो भाव अच्छे नहीं मिले और प्लेसमेंट भी शुक्र का खराब हो गया, तो इस वजह से शुक्र कुंडली में प्रबल मारक बनते हैं, तो ये मारक की स्थिति में आ गए हैं। ये तुम्हें आपको समझना है, ग्रहों के प्लेसमेंट को भी देखना है। पहले वीडियो के अंदर हमने भाव को समझा, अब मैं आपको पूर्ण रूप से कुंडली समझा रहा हूँ जिसमें आपको ग्रह की स्थिति को भी समझना है। तो शुक्र बारहवें भाव में आने के बाद दिक्कत देंगे, वो किस तरह की, धन का अभाव होगा, कुटुंब के साथ मतभेद हो सकता है। दूसरा भाव कुटुंब का होता है, धन का होता है, वाणी से काम बिगाड़ लेना, साथ ही साथ विवाह में दिक्कत आएगी। अगर यहाँ पे राहु, जैसे यहाँ पे शनि बैठे हैं, राहु बैठे हैं, तो राहु बैठे हैं या शनि बैठे हैं, जैसे कि यहाँ पे शनि है तो ऊंच के, पर फिर भी यहाँ पे विवाहिक जीवन में दिक्कत आ सकती है, विवाह टूटने के भी योग बन सकते हैं। तो व्यय बहुत होगा, खर्चे बहुत होंगे शुक्र की दशा अंतर्दशा में। तो शुक्र बनते हैं कुंडली के अंदर मारक। शुक्र की दशा अंतर्दशा में जातक को बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। शुक्र का दान कर सकते हैं, ऐसे में शुक्र का दान करना बहुत अच्छा होगा। मंगल के लिए आप अगर डिग्री कम है तो आप मूँगा रतन धारण कर सकते हैं। अब दोस्तों आगे चलते हैं। देखिए तीसरा भाव बहुत परिश्रम का होता है, बहुत पराक्रम के बाद, परिश्रम के बाद जो रिजल्ट मिले, फिजूल की परेशानी को भी ये दर्शाता है। तो इसमें तीन लिखा है, तीन का मतलब हुआ बुध की राशि हुई, यानी मिथुन राशि। मिथुन राशि के स्वामी कौन? बुध देव। बुध बुध देव की दो राशियाँ होती हैं, मिथुन और कन्या।
और बुध को एक तो दो भाव मिले तो भाव अच्छे नहीं है तो मारक बन गए हैं। और देखो बैठे भी बारहवें भाव में है शुक्र के साथ, वो भी खराब भाव में, तो भाव भी अच्छे नहीं मिले और प्लेसमेंट भी अच्छा नहीं, तो फिजूल के खर्चे, आकस्मिक हानि, मानसिक रूप से परेशानी, कोर्ट कचहरी जाने तक के भी योग बन सकते हैं, गुप्त शत्रु, कष्ट, योग, त्वचा से रिलेटेड दिक्कत, इस तरह की चीजें देखने को मिल सकती हैं। तो दोस्तों बुध भी कुंडली के अंदर मारक है, बुध की दशा अंतर्दशा में भी जातक को फायदा नहीं होगा। बुध के अभी दान करना चाहिए, मूंग की दाल का दान हर बुधवार के लिए उत्तम होगा। हालांकि अगर प्लेसमेंट अच्छा हो जाए, बुध अपनी खुद की राशि में बैठ जाए, तो कभी-कभी क्या होता है, खराब भाव के खराब भाव के जो ग्रह होते हैं वो भी कभी-कभी अच्छा रिजल्ट देने के लिए बाध्य हो जाते हैं। वो हम और आगे धीरे-धीरे चर्चा करेंगे। तो इसका मतलब यह है कि ग्रहों का प्लेसमेंट भी देखना बहुत जरूरी है। तो बुध भी इस कुंडली के अंदर मारक बने। अब दोस्तों आगे चलते हैं। ये देखिए चौथा भाव है। चौथा भाव कुंडली का तमाम भौतिक सुख का, लग्जरियस लाइफ का, पैतृक संपत्ति का, भूमि का। अब ये किसे मिला है? चंद्रमा को। अब चंद्रमा लग्नेश के मित्र भी हैं, भाव भी अच्छा मिला। अब उनका प्लेसमेंट देखना जरूरी है, वो अच्छे फल तभी देंगे अगर उनका प्लेसमेंट अच्छा है। तो प्लेसमेंट चंद्र जो है लगन में बैठे हैं अपने मित्र राशि के अंदर, इसका मतलब ये हुआ चंद्र भी जातक को बहुत अच्छा फायदा देंगे। अब वो किस तरह का होगा? चंद्र की दशा अंतर्दशा में जातक को तमाम सुख, मकान वाहन बनाने का योग बनेगा। जातक की तंदुरुस्ती बहुत अच्छी होगी, भावुक किस्म का होगा जातक। मैं अभी आपको ऊपर ऊपर की तरफ से बता रहा हूं, मतलब मोटे मोटे जो प्रिडिक्शन है वो बता रहा हूं, ताकि आप पूर्ण रूप से स्टेप बाय स्टेप समझ लें। फिर जब आप बहुत अच्छी तरह से समझ जाएंगे फिर मैं और आपको डेप्थ नॉलेज में लेके जाऊंगा। अब देखिए दोस्तों पांचवा भाव, पांच ये त्रिकोण के भाव होते हैं, पांचवा नौवा, ये सबसे इंपॉर्टेंट भाव होते हैं। इनके स्वामी का अगर प्लेसमेंट हुआ तो ये आपको बहुत अच्छा फायदा देंगे। तो पांचवें भाव के स्वामी कौन होते हैं? सूर्य। तो सूर्य कहाँ बैठे हैं? दूसरे भाव में। तो पंचमेश कहाँ बैठे हैं? धन भाव में। दूसरा भाव धन का होता है, तो ये बहुत अच्छा। सूर्य लग्नेश के मित्र भी हैं, मंगल के दोस्त हैं। सूर्य लग्नेश का मतलब मंगल, मंगल के मित्र हैं सूर्य, और पंचमेश का धन भाव में आके बैठना बहुत बढ़िया। तो किस तरह के रिजल्ट मिलेंगे? संतान को लेकर फायदा होगा जातक को। संतान के बाद जातक का भाग्य उदय होता है, पढ़ाई का अच्छा योग बनता है, जातक का पढ़ाई का अच्छा योग बनता है। सूर्य की दशा अंतर्दशा के अंदर जातक को पढ़ाई का अच्छा योग मिलेगा। साथ ही साथ आकस्मिक लाभ होंगे, जातक के रिलेशन बहुत अच्छे होंगे, धन का योग बनेगा। सूर्य की दशा अंतर्दशा के अंदर जातक बहुत धन कमाएगा। सूर्य की दशा अंतर्दशा में जातक जिस चीजों में भी हाथ डालेगा उसमें उसको फायदा मिलेगा। तो सूर्य भी कुंडली के अंदर कारक होते हैं। इस कुंडली के अकॉर्डिंग आप सूर्य का रत्न भी पहन सकते हैं अगर सूर्य कमजोर है, पीड़ित है, मतलब अगर उनकी डिग्री कम है। अब डिग्री के बारे में आप मेरी इनिशियल इनिशियल जो वीडियो है वो समझ सकते हैं, आपको पूर्ण रूप से ज्ञान हो जाएगा। अब हमने यहाँ तक कवर कर लिया, ये सारे कवर गए, ये तुला और वृषभ, ये शुक्र की राशियां होती हैं। अब आठवां भाव और आठवें भाव में वृश्चिक और मेष दोनों मंगल की राशियां होती हैं। अब देखिए नवम भाव में नौ लिखा है। नौ का मतलब हुआ धनु राशि। धनु राशि के स्वामी कौन होते हैं? गुरुदेव। अब गुरुदेव की दो राशियां होती हैं, धनु और मीन। देखिए बारहवां भाव अच्छा नहीं होता तो एक एक राशि उनके अच्छे घर में नहीं है, पर अगर किसी को त्रिकोण का एक भाव मिल जाए तो उसको द्वादश भाव का या त्रिक भाव का, छह आठ बारह भाव का उनको दोष नहीं लगता। छठा भाव रोग ऋण शत्रु दुर्घटना को दर्शाता है। आठवां भाव कष्ट, बड़े रोग, दुर्घटना, ऑब्स्टेकल्स को दर्शाता है। बारहवां भाव हानि को दर्शाता है, व्यय को दर्शाता है। तो ये तीन भाव अच्छे नहीं, इसमें कोई राशियां हों वो भी अच्छी नहीं, इसमें कोई ग्रह हो तो वो भी अच्छे नहीं। पर जैसे कि एक एक राशि गुरु को मिली है द्वादश भाव की और एक त्रिकोण की, तो अगर कोई सी एक ग्रह को एक त्रिकोण मिलता है और एक त्रिक भाव में से कोई एक भाव, तो उस त्रिक भाव का दोष नहीं मिलेगा। तो गुरु यहाँ पे अच्छे हैं। पर गुरु का प्लेसमेंट देखिए तो गुरु कहाँ है? गुरु बैठे हैं पंचम भाव में। तो पांचवें भाव में गुरु का होना ये एक राजयोग का समान, त्रिकोण के भाव स्वामी के त्रिकोण के स्वामी त्रिकोण में एक राजयोग के समान रिजल्ट देंगे तो जातक को भाग्य का साथ मिलेगा। नवम भाव भाग्य का पिता का, पिता के साथ सहयोग मिलेगा, गुरुजनों को मानने वाला होगा, जातक का भाग्य पूर्ण रूप से साथ देगा, जिस चीज में हाथ डालेगा उसमें विजय होगी जातक की। जातक को संतान युक्त होगा, आकस्मिक लाभ होगा, बुद्धि बहुत अच्छी होगी। गुरु की दशा अंतर्दशा में जातक को पूर्ण रूप से लाभ होगा। अब देखिए दसवां भाव आपके कर्म का, रोजगार का, व्यवसाय का, और ग्यारहवां भाव लाभ का होता है। ये मिला किसको? शनि को। अब शनि kundli के अंदर ऊंच के होके बैठे हैं। वैसे तो शनि सम होते हैं, पर शनि का प्लेसमेंट बहुत अच्छा, तो शनि भी यहाँ पे बाध्य हैं अच्छे रिजल्ट देने के लिए। तो शनि की दशा अंतर्दशा में क्या होगा? हालांकि यहाँ पे बैठ के थोड़ा मनमुटाव जरूर करेंगे वैवाहिक जीवन के अंदर, पर उसका फायदा होगा जातक को। शनि की दशा अंतर्दशा में फायदा होगा, लाभ मिलेगा जातक को, व्यापार नौकरी में तरक्की होगी। दृष्टि मानेंगे पहले भाव में, थोड़ा सा विभाग थोड़ा सेहत को लेकर जरूर थोड़ा सा अप्स डाउन हो सकता है। साथ ही साथ भाग्य का पूर्ण रूप से जातक को साथ मिलेगा। शनि भी जातक को तरक्की देंगे। अब आगे चलते हैं दोस्तों, बचे राहु केतु। देखिए इस kundli के अंदर राहु जो है धनु राशि में नीच के माने जाते हैं और केतु जस्ट उनके सामने होंगे, वो मिथुन राशि में नीच के माने जाते हैं। और मेष लगन के अंदर दोनों पूर्व रूप से मारक माने जाते हैं। तो राहु केतु इस kundli में खराब हुए। केतु की दशा अंतर्दशा में बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद रिजल्ट नहीं मिलेंगे और राहु की दशा अंतर्दशा में भाग्य पूर्ण रूप से साथ नहीं देगा। तो राहु और केतु भी इस kundli के अंदर मारक हुए। तो मंगल, चंद्रमा, गुरु, सूर्य, शनि की दशा अंतर्दशा में आपको फायदा, वो फायदा किस तरह का होगा मैंने आपको बताया। बुध, शुक्र, राहु, केतु इनकी ग्रहों, इनकी दशा अंतर्दशा में आपको पीड़ा होगी और वो किस तरह की पीड़ा होगी ये भी मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।